जय गुरुदेव। और दोस्तों, मेरे चैनल sidh shabar mantra में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। और देखिए, आज मैं आपके सामने जो मंत्र लेकर के आया हूँ, जो साधना लेकर के आया हूँ, वो मिर्गी रोग से संबंधित है। मिर्गी रोग निवारक sidh shabar mantra है, जो कि वास्तव में बहुत ही चमत्कारी है। साधना करने की कोई आवश्यकता नहीं है, स्वयं सिद्ध मंत्र है ये। आजकल पता नहीं क्या मेरे सर पे भी भूत सवार है कि मैं सिद्ध मंत्र ही ज़्यादा आपको दे रहा हूँ। क्यों दे रहा हूँ? क्योंकि जिससे कि लोगों का भला हो सके, आप दूसरों का भला कर सकें, इसलिए मैं जन सामान्य में इन सबको फैला रहा हूँ कि भाई इस साधना को करो, इससे ये फ़ायदा होगा। मैं आपसे ले कुछ नहीं रहा हूँ, लेकिन कुछ लोगों को लगता है तो उनको लगने दो, बाकी जो मैं बता रहा हूँ उस पर ध्यान दो। तो देखो, मिर्गी रोग होता है। अब मिर्गी रोग में इतना आपको सावधान रहना पड़ता है कि कोई आपका सगा संबंधी है, कोई भी है, अगर उसको कहीं भी दौरा पड़ सकता है और वो कहीं पर भी पड़ सकता है, वो ऐसे व्यक्ति को यात्रा पर भी अकेले नहीं जाना दिया जाता कि भाई उसके साथ कोई ना कोई रहना चाहिए, क्योंकि उसको पता नहीं कब दौरा पड़ जाए, कब वो लेट जाए। <clears throat> तो इस तरीके से ये रोग वास्तव में बहुत खतरनाक रोग है। कई बार इसमें लोग जल भी जाते हैं। जल कैसे जाते हैं कि पास में चूल्हा या <clears throat> कोई भी गैस है वो जल रही है और उसको मिर्गी का दौरा आ गया, पता लगा वो उसी पे गिर पड़ा, लेकिन उसको पता नहीं लगा तो वो जल जाएगा। तो कई बार ऐसा होता है। लेकिन आधुनिक युग में भी अगर आप देखा जाए तो अगर आप इसकी दवाई वगैरह भी कराते हैं तो ये एक पूर्ण रूप से ठीक नहीं होता ये, ठीक है, आराम तो मिल जाएगा थोड़ा बहुत, लेकिन पूरा ठीक नहीं होता ये। लेकिन साबर मंत्रों में, साबर मंत्र के जो मैं आपको बताने वाला हूँ, इस साबर मंत्र के प्रयोग से ये रोग पूर्ण रूप से ठीक कर सकते हो आप। पूर्ण रूप से रोगी ठीक हो जाएगा, ये ये रोग नष्ट ही हो जाएगा। तो ये मंत्र मैं आपको बता देता हूँ और साधना विधि भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो, साबर मंत्रों का जो प्रयोग है ना, वो ज़्यादातर, या फिर साबर मंत्र की साधना प्रयोग हो या साधना हो, वो ज़्यादातर रविवार या मंगलवार को ही करना चाहिए, क्योंकि ये जो दोनों दिन हैं ये साबर मंत्रों के लिए श्रेष्ठ हैं। जैसे कि रविवार मंगलवार हो गया, या होली दीपावली हो गई, ग्रहण हो गई, ये साबर मंत्रों के लिए श्रेष्ठ दिन है। तो किसी भी रविवार से, रविवार को मतलब या फिर मंगलवार को स्नान आदि आप कर लें और निवृत्त हो जाएं, और इस मंत्र को 21 बार इसको जाप कर लें, इस मंत्र का, ठीक है। अब आपको 21 बार इस मंत्र का जाप करके, मैं मंत्र में आपको बता देता हूं, मंत्र इस प्रकार से है: ओम हलाहल सरगत मंडिया पुरिया श्री राम जी फूके मिर्गी बाई सूखे सुख होई ओम ठह ठह स्वाहा। ये मंत्र है, छोटा सा मंत्र है। तो आपको क्या करना है, या तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि किसी भी ग्रहण काल में या होली दीपावली या फिर रविवार या मंगलवार को आप इस मंत्र का थोड़ा सा जाप कर लें, ज़्यादा नहीं एक माला का जाप कर लें और 21 मंत्र की आहुति दे करके और इसको सिद्ध कर लें। छोटा सा प्रयोग कर सकते हैं, हालांकि है नहीं, जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी कर लेना। और जब भी आप प्रयोग करें तो 21 बार इस मंत्र को आप पहले जाप कर लें। उसके बाद भोजपत्र ले लें, एक छोटा सा टुकड़ा, और उस पर अनार की जो कलम होती है, अनार का पेड़ होता है, उसकी लकड़ी की एक कलम बना लें। उस अनार की कलम से अष्टगंध आता है, बाजार में मिल जाता है, उस अष्टगंध को लेकर के थोड़ा सा पानी मिला करके उसकी स्याही बना लें और भोजपत्र के ऊपर इस यंत्र को, इस मंत्र को आपको लिखना है। और इस मंत्र को भोजपत्र के ऊपर लिखने के बाद इसको लोबान की धुनी देनी है फिर, ठीक है। और लोबान की धुनी दे करके किसी भी कपड़े में या फिर कोई तांबे का जैसे ताबीज होता है उसके अंदर इसको बंद कर दें और काले धागे में इसको डाल करके उस ताबीज को और रोगी के गले में पहना दें। आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में रोगी का मिर्गी, मिर्गी का दौरा खत्म हो जाएगा, बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा। वो ताबीज उसके गले में रहेगा, मिर्गी का दौरा नहीं आएगा, ठीक है। स्वयं सिद्ध मंत्र है ये, बहुत गजब का मंत्र है और इसको आप प्रयोग करना, जन सामान्य के लिए प्रयोग जरूर करना, जिससे कि लोगों को लाभ हो इस चीज़ का। परोपकार की भावना से इसको करना है, ठीक है, पैसे नहीं लेने हैं। तो इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं। तो मेरे साथ बोलिए, बोलिए वीर बजरंगबली हनुमान जी महाराज की जय, बोलिए मेरे परमहंस गुरुदेव की जय।